अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेंथ के उर्दू के Darakhsha के किताब से चैप्टर वाइज Subjective Question। याद रहे ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं है, ये Subjective Question है, यानी कि रिटन। ठीक, जितना भी Subjective Question आप लोग के चैप्टर वन में दिया गया है वो सारे Subjective Question को मैं आज के इस वीडियो में कंप्लीट कराऊंगी और इसी तरह चैप्टर वाइज मैं बाकी सभी चैप्टर को कराते जाऊंगी और पूरा Darakhsha का बुक हम लोग कंप्लीट करेंगे। ठीक, तो आज की इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन कंप्लीट करेंगे। चैप्टर वन का सारा Subjective Question। चैप्टर वन का क्या नाम है? hamdkhudayeajozal। इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ, आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है क्लास टेंथ उर्दू सेशन दो हज़ार बाईस तेईस के नाम से प्लेलिस्ट सेव। इस वीडियो में चलिए फटाफट हम लोग करते हैं चैप्टर वन hamdkhudayeajozal के Subjective Question को। रिटन क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा किस तरह लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है और उसका हर एक चीज़ का तो मतलब मैं आप लोग को बताऊंगी। ठीक, तो चलिए। हाँ, तो देखिए आप लोगों का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर तरीन सवालात से। मुख्तसर तरीन का मतलब होता है अति लघु उत्तरीय और सवालात का मतलब होता है क्वेश्चन, प्रश्न। ठीक है, तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है, क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आप लोग को एक ही शब्द में आंसर देना रहता है। और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, shabnam kamali कब पैदा हुए? मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, चैप्टर पढ़ा रही थी ना, तो shabnam kamali यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में हर एक डिटेल सारा पॉइंट बता चुकी हूँ, चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई थी। ठीक, तो अगर देखिए अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो ये सारा क्वेश्चन आप लोग के लिए एकदम हलवा लगने वाला है, खुद से ही आप लोग इसका आंसर दे पाएंगे अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो।
क्या आपको पता है कि इस चैनल पर लगभग सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है, तो क्यों ना इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
ठीक है, तो shabnam kamali कब उनकी पैदाइश कब हुई थी? बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को, ये जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी। तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को shabnam kamali की पैदाइश हुई थी। और देखिए दूसरा क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आसान है, shabnam kamali कहाँ पैदा हुई, मतलब इनकी पैदाइश कहाँ हुई? तो shabnam kamali कस्बा पोखरेरा और ज़िला सीतामढ़ी में पैदा हुए, यानी कि ज़िला सीतामढ़ी के कस्बा, एक कस्बा है पोखरेरा, पोखरेरा में shabnam kamali की पैदाइश हुई। ठीक, देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा आसान आसान। तीसरा सवाल है shabnam kamali का इंतकाल कब हुआ? तो shabnam kamali का इंतकाल हुआ था दो हज़ार सात ईस्वी में। ठीक है, ये आप लोगों के बुक में नहीं लिखा है कि shabnam kamali का इंतकाल कब हुआ, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को आंसर ऑलरेडी लिखा गया है दो हज़ार सात ईस्वी। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर है कि कायनात की तख्लीक किसने की? तो इस कायनात की तख्लीक अल्लाह ताला ने किया है। ये तो नॉर्मली बात है कि पूरी दुनिया को किसने बनाया है, खुदा ने बनाया है। ठीक है, तो आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि इंसान की मुश्किलों को कौन हल करता है? तो इंसान की मुश्किलों को अल्लाह ताला हल करता है। ठीक, ये तो आप लोग जानते ही होंगे, खुदा ने इस दुनिया को बनाया, इस पूरे कायनात को बनाया है, तो इंसान की मुश्किलों को खुदा ही हल करेगा। ठीक है, तो ये आप लोग बहुत ज़्यादा सिंपल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, shabnam kamali का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? तो shabnam kamali का असल नाम मुस्तफ़ा रज़ा है, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ठीक है, तो ये था आप लोग का मुख्तसर तरीन सवालात। अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात। मुख्तसर का मतलब होता है लघु उत्तरीय और सवालात मतलब प्रश्न, तो लघु उत्तरीय प्रश्न। देखिए सबसे पहला सवाल जो कि बहुत ज़्यादा वी वी आई है। वी वी आई का मतलब समझते हैं? वी वी आई का मतलब होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। तो ये जो क्वेश्चन है ना पहला, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वी वी आई है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोग के एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक। तो इसको वी वी आई समझकर याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए हमद, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि हमद किसे कहते हैं, पांच जुमलों में लिखिए, बहुत ही ज़्यादा आसान है। हमद किसे कहते हैं, जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी वहीं पर ही बताई थी, ठीक है। तो देखिए हमद का मतलब होता है अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करना नज़्म के अंदाज़ में, मतलब कविता के तौर पर। यहाँ पर लिखा गया है अरबी लुग़त में हमद के मानी तारीफ़ करने के, के हैं। अरबी लुग़त में हमद का मानी क्या होता है, सिर्फ तारीफ़ करना। लेकिन उर्दू शायरी के इस्तिलाह में हमद उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ खुदाए वहदा ला शरीक की तारीफ़ की जाए। यानी कि अरबी डिक्शनरी के हिसाब से हमद का मतलब होता है सिर्फ तारीफ़ करना, लेकिन अगर उर्दू शायरी के हिसाब से देखा जाए ना तो उर्दू शायरी के हिसाब से हमद उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए, उसको कहते हैं हम लोग हमद। तो हमद क्या है? हमद एक कविता की तरह, नज़्म की तरह लिखा जाता है, लेकिन उसमें तारीफ़ की जाती है सिर्फ अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, उसी को कहते हैं हम लोग हमद, ठीक है। तो I think आप लोग को हमद समझ में आया होगा और ये आप लोग खुद से भी इसका आंसर लिख सकते हैं। और आगे देखिए उर्दू शायरी की तारीफ़ में इब्तिदा से ही हमद की रिवायत रही है, यानी कि उर्दू शायरी में उर्दू शायरी में शुरुआत से ही हमद की रिवायत रही, यानी कि शुरुआत से ही हमद लिखा जाते रहा है और तकरीबन तमाम उर्दू शुअराए ने हमद लिखा है और लगभग मतलब सभी जितने भी शायर हैं उन्होंने हमद लिखा है और अक्सर मजमूआ कलाम में शुरू में हमद को ही रखा जाता है। और आप देखे होंगे अक्सर जो किताब होता है उर्दू का उसके शुरुआत में सबसे पहले हमद को ही रखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि खुदा की तारीफ़ से किसी भी तारीफ़ से किसी भी चीज़ की शुरुआत की जाती है ना तो वो अच्छा होता है, इसीलिए किसी भी किताब के फ्रंट पेज में शुरुआत में ही हमद को रखा जाता है, यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़। हमद का मतलब क्या? अल्लाह ताला की तारीफ़ करना नज़्म के अंदाज़ में, ठीक। तो सबसे पहले खुदा की तारीफ़ पढ़ी जाती है, उसके बाद से आगे जो है चैप्टर रहता है, ठीक है। तो अक्सर आप लोग किताब में देखेंगे उर्दू के किताब में हमद रहता है, यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़ रहती है। और वही बात आगे भी लिखी गई है, हमद की तख्लीक को इबादत का दर्जा हासिल है और चुनांचा शायर खुदाए पाक की खुशनुदगी हासिल करने के लिए हमद लिखता है। शायर जो है वो हमद लिखता है अल्लाह ताला को खुश करने के लिए, खुशनुदगी हासिल करने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया हमद के बारे में। अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछता है आप लोग के एग्ज़ाम में तो आप आसानी से लिख पाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक। आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए दूसरा सवाल है कि हम्द, मनक़बत और कसीदे में क्या फ़र्क है। अब यहाँ पर आप लोग को फ़र्क बताना है हम्द, मनक़बत और कसीदे में, ठीक। और हम्द तो आप लोग अभी समझे कि हम्द उस नज़्म को कहते हैं जिसमें शायर खुदाए ताला की तारीफ़ बयान करता है और उसका मकसद मज़हबी फ़जीलत और खुदा की खुशनुदगी हासिल करना है, ठीक। हम्द किसे कहते हैं? हम्द उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए और शायर हम्द इसलिए लिखता है ताकि वो खुदा की खुशनुदगी हासिल कर सके। तो ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। उसके बाद से मनक़बत, मनक़बत किसे कहते हैं? देखिए नॉर्मली यहाँ पर लिखा गया है कि बुज़ुर्गान दीन और औलिया अल्लाह की तारीफ़ और फ़ज़ाइल बयान करने को ही क्या कहते हैं? मनक़बत कहते हैं। और ये भी नज़्म की ही एक किस्म है। मनक़बत भी जो है ना, ये भी एक नज़्म यानी कि कविता की तरह ही लिखा जाता है। और कसीदा, कसीदा भी नज़्म ही की तरह लिखा जाता है। कसीदा उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें बादशाह वक्त या फिर हुक्मरान वक्त की तारीफ़ की जाती है, उसे क्या कहते हैं? कसीदा, ठीक। तो ये आप लोगों को थोड़ा नहीं समझ में आया होगा, लेकिन मैं इस चीज़ को ऑलरेडी जब चैप्टर पढ़ा रही थी तीनों को डीपली समझाई हूँ, आप जाकर समझ सकते हैं। हम्द, मनक़बत और कसीदे में क्या फ़र्क है, मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी वहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से समझाई थी। तो अगर आप लोग को जानना है तो आप जाकर देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक। यहाँ पर मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगी इन तीनों के, मतलब इन तीनों के डिफिनेशन से ही इनके फ़र्क क्या हो गया, वाज़ा हो गया, यानी कि इनमें अंतर समझ में आ गया, ठीक। आगे बढ़िए, तीसरा सवाल है कि shabnam kamali के तीन शायरी मजमूआ के नाम बताना है, यानी कि तीन शेर व शायरी की किताब का नाम बताना है जो shabnam kamali ने लिखा है, ठीक। तो देखिए तीन ठो शेर व शायरी की किताब का नाम लिख दिया गया है, ज़ियाए अक़ीदत, फ़िरदौस अक़ीदत और सोहबाए अक़ीदत, ठीक। चलिए फटाफट आगे बढ़िए, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ाई थी तो, ठीक। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर है कि हम्द और नात में बुनियादी फ़र्क क्या है। अब यहाँ पर हम्द और नात में फ़र्क आप लोग को बताना है। तो हम्द आप लोग तो ऑलरेडी जानते ही हैं कि हम्द उस हम्द जो है ना नज़्म की एक किस्म है, यानी कि नज़्म यानी कविता की तरह ही लिखा जाता है जिसमें खुदा ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए। और नात उस नज़्म को कहते हैं जो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए। यानी कि हम्द और नात में बहुत बड़ा का डिफरेंस है। हम्द में हम्द उस कविता को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाए, और नात उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाए। यानी कि नात सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए पढ़ी जाती है, ठीक है। नात सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए होती है और हम्द सिर्फ अल्लाह ताला के लिए होता है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, हम्द में अल्लाह ताला की तारीफ़ और नात में मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, ठीक है। हम्द और नात हैयत के एतबार से दोनों नज़्म ही के ज़ुमरे में आते हैं। हम्द और नात दोनों नज़्म ही होते हैं, कविता ही है, ठीक है, लेकिन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। हम्द में अल्लाह ताला की तारीफ़ और जबकि नात में हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाती है, ठीक है। तो दोनों ही कविता ही की तरह लिखा जाता है, लेकिन दोनों में डिफरेंट है, ठीक है। आगे बढ़िए, अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, ठीक है। दीर्घ उत्तरीय मतलब बहुत ही लंबा लंबा दीर्घ दीर्घ आंसर देना पड़ता है, ठीक है। जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि शामिल निसाब हमद के पहले शेर की तशरीह कीजिए। जो आप लोग के बुक में हमद दिया गया है उस हमद का जो सबसे पहला शेर है उसका तशरीह करना है, आप लोग को अर्थ बताना है। तो देखिए जवाब में वो शेर लिख दिया गया है। पहला शेर, खालिक दो जहाँ है तू इस ददुल जलाल है, यकता है तेरी ज़ात पाक आली व बेमिसाल है। इसका आप लोग को तशरीह करना है, यानी कि अर्थ बताना है कि इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है। तो इसका मतलब भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। देखिए यहाँ पर लंबा चौड़ा लिखा गया है, लेकिन एकदम मैं आप लोग को शॉर्ट कट अपने ही ज़ुबान से बता दे रही हूँ। एक मिनट, हाँ देखिए, खालिक दो जहाँ है तो इस दिल जलाल है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ए खुदा तू ही इस दो, इस दो जहाँ का खालिक है, यानी कि तू ही इस दुनिया, इस पूरे कायनात का खालिक है, बनाने वाला है, इस पूरी कायनात को तू ही बनाया है और तू इस ज़ुल जलाल है, यानी कि तू अज़मत वाला है, तू रहमत वाला है, तू ही सब पर रहम करता है। ऐ मेरे मौला, यकता है तेरी ज़ात पाक आली व बेमिसाल है, तेरी ज़ात और पाक, तेरी ज़ात और पाक एक ही है, तू आली भी है और तू बेमिसाल भी है, तू इस दुनिया में बेमिसाल है, ठीक है। तो वही बात को यहाँ पर क्या किया गया, लंबा चौड़ा करके लिख दिया गया, तशरीह कर दिया गया। आप लोग इसको पढ़ लें इस तरह वन बाई वन करके और देख लें किस तरह लफ्ज़ों का यूज़ किया गया है, ठीक। बात तो वही लिखा गया है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है तू अज़मत वो जलाल वाला है, ठीक, तेरी ज़ात पात क्या है, एक ही है, तू आली भी है तो तू बेमिसाल भी है, ठीक। तो वही बात लिखा गया है, ठीक। आगे बढ़िए, दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। shabnam kamali के शायराना खसूसियात बयान कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को shabnam kamali के शायराना खसूसियात, यानी कि shabnam kamali क्या है, एक शायर हैं, तो उनकी उनके अंदर क्या खसूसियत है, क्या विशेषताएं हैं, वो सारा चीज़ आप लोग को बताना है, ठीक। तो ये लंबा चौड़ा इनके बारे में मतलब तारीफ़ की गई है। देखिए, सूबा बिहार के जिन हमद निगार शुअरा ने उर्दू शायरी में हमद के फ़न को निखारा है और हमद के सरमाए में इजाफ़ा किया है, उनमें शबनम shabnam kamali की शख्सियत नहायत अहम है, ठीक। मतलब बिहार के जो क्या है हमद निगार हैं, उनमें से एक shabnam kamali भी हैं, जो कि अपनी शख्सियत, उनका जो शख्सियत है वो अहम है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। shabnam kamali ने यूँ तो शायरी के मुख्तलिफ़ असनाफ में, एक मिनट ये मिटक गया है, हाँ, सुखन, मुख्तलिफ़ असनाफ में सुखन में तबा आज़माई किया, लेकिन हमद और नात में उन्होंने खसूसी तवज्जो और तवज्जो दी और फ़न के जादू जगाए, ठीक है। मतलब shabnam kamali जो है ना, वो शायरी के अलग अलग कैटेगरी में भी एक तरह से आप बोल सकते हैं राइटर का काम की, लिखी, ढेर सारी चीज़ें लिखी, लेकिन इनको अगर आप बोल सकते हैं मकबूलियत हासिल हुई तो सिर्फ़ और सिर्फ आप बोल सकते हैं हमद और नात लिखने की वजह से, ठीक है। आगे बढ़िए, वही लंबा चौड़ा डिटेल्स दिया गया है। उनकी मजहबी मंजूमात ख़ास तौर पर नातिया शायरी के कई मजमूए शाये हो चुके हैं। उनमें अनवार अक़ीदत, रियाज़ अक़ीदत, ज़ियाए अक़ीदत, फ़िरदौस अक़ीदत, सोबाए अक़ीदत मशहूर है और गज़लों और नज़मों के भी कई मजमूए शाये हो चुके हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर shabnam kamali का लंबा चौड़ा खसूसियत यानी कि विशेषताएँ बताई गई है, तारीफ़ की गई है, ठीक। तो ये हो गया। आगे बढ़िए, तीसरा सवाल है हमद का खुलासा लिखिए। अब यहाँ पर आप लोग को हमद का खुलासा करना है, जो आप लोगों के बुक में हमद दिया गया, hamdkhudayeajozal, इसका आप लोगों को खुलासा करना है, अर्थ बताना है कि इस चैप्टर में, इस हमद में क्या क्या अल्लाह ताला की तारीफ़ की गई है, किस किस चीज़ के बारे में, ठीक। तो वही देखिए लिखा गया है, ज़ेर निसाब हमद, hamdkhudayeajozal के शायर shabnam kamali में इस हमद के शार में बारगाह खुदा खुदावंदी में अकीदत व मोहब्बत का इजहार किया गया है। देखिए कितने अच्छे लफ्ज़ों का यूज़, इसी तरह अगर आप लोग लफ्ज़ का यूज़ करेंगे ना तो पक्का है कि जो एग्जामिनर है, जो कॉपी चेक करने वाला आता है, आप लोग को हंड्रेड में से हंड्रेड नंबर देगा, ठीक है। बहुत ही अच्छे लफ्ज़ों का आप लोग को यूज़ करना रहता है, जो कि यहाँ पर किया गया है, ठीक है। तो यही बात की गई है, अल्लाह ताला की तारीफ़ अल्फाज में मुमकिन नहीं है, लेकिन बंदा अपने तौर पर उस बा, इस बात की कोशिश ज़रूर करता है कि इस उसकी ज़ात पाक की तारीफ़ व तौसीफ़ में कोई कमी ना रह जाए। अल्लाह ताला की तारीफ़ अल्फाज में तो मुमकिन नहीं है कि हम अल्फाजों में अल्लाह ताला की तारीफ़ कर दें, लेकिन हाँ, बंदा जो है अपने तौर पर इस बात की ज़रूर कोशिश करता है कि ज़ात पात की तारीफ़ व तौसीफ़ में कोई कमी ना रह जाए। मतलब अपनी तरफ से जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा जो है ना इस न, इस हमद में shabnam kamali अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान किए हैं, ठीक है। इस नज़्म में शायर shabnam kamali ये कहना चाहते हैं कि अल्लाह ताला दोनों जहाँ का पैदा करने वाला है, उनकी पाक ज़ात की कोई दूसरी मिसाल नहीं दी जा सकती है। वो सारे जहाँ को रिज़्क़ फ़राहिम करता है, यानी कि सारे जहाँ को रोज़ी रोटी अता करते हैं, ठीक। और सारी कायनात के हयात व मौत का मालिक है, पूरी दुनिया के हयात व मौत का, ज़िंदगी और मौत का क्या है, मालिक है। वो चाहे तो किसी भी इंसान को ज़िंदा कर सकता है, किसी इंसान को भी मार भी सकते हैं, ठीक है। पूरी कायनात में हर जगह उसका जलवा नज़र आता है, उसका उसका हुस्न हर तरफ फैला हुआ है और उसी ने पूरी ज़िंदगी का निज़ाम मुरत्तब किया है, ठीक है। अक्ल वाले लोग इसकी ज़ात को समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन लेकिन यह काम इंसान की क़ुव्वत व फ़हम व अदराक से बाहर है, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो खुदा है वो पूरी दुनिया का खालिक है, ठीक है, और उनकी उन्हीं के हाथ में हर एक चीज़ है, उन्हीं का जलवा इस पूरी दुनिया में नज़र आता है। इस दुनिया में जितने भी अजूबे चीज़ है सिर्फ़ और सिर्फ खुदा के वजह से हैं। खुदा चाहे तो किसी भी किसी भी इंसान को ज़िंदगी दे सकता है और खुदा चाहे तो किसी भी इंसान की ज़िंदगी को छीन भी सकता है, ठीक है। अक्ल वाले लोग हैं, जिनके पास अक्ल है, समझदारी है, वो तो खुदा के जलवे को, खुदा के बारे में समझने की कोशिश करते हैं, खुदा के ज़ात पात को समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो बददिमाग है, जिनके पास दिमाग नहीं है, वो उनके समझ से ये बाहर है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पर लंबा चौड़ा क्या किया गया है, तशरीह किया गया है, खुलासा किया गया है हमद के बारे में, ठीक।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर वन का Subjective Question, जिसको एक एक करके मैं आप लोगों को समझा भी दी और सारा Subjective Question क्लियर हो गया, कंप्लीट हो गया। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर्स के Subjective क्वेश्चन से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दीजिए और चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।